जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस क्लास में मैं आप लोगों को jpsc और bpsc के मुख्य परीक्षा के सिलेबस के अकॉर्डिंग एक प्रश्न का उत्तर कराने वाली हूँ। जो प्रश्न मैंने आज की क्लास में लिया है ये राजव्यवस्था विषय से है और ये बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग है और बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। और जब मैंने इसके आंसर लिखे हैं तो लगभग 300 शब्दों में मैंने लिखे हैं इसके आंसर। अगर jpsc में ये प्रश्न पूछा जाता है तो 20 अंक के ये प्रश्न होंगे। तो प्रश्न क्या है? तो मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व जो है या फिर सिद्धांत है उससे संबंधित है। तो आप प्रश्न क्या बन रहा है? मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में अंतर स्पष्ट करें। तो आपको अंतर बताना है और पूरा फोकस प्रश्न पे करना है कि प्रश्न जो आपसे पूछा जा रहा है आप आंसर उसी का करो और शब्द संख्या और अंक का भी आपको ध्यान में रखना है। आंसर इसका मैंने किस तरीके से किया है, चलिए अब हम लोग इसको जानते हैं। मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्व, यद्यपि इन दोनों का लक्ष्य जो है वो एक ही है, इन दोनों का ही लक्ष्य भारत की प्रगति और भारतीय नागरिक को विकास के अधिकतम अवसर प्रदान करना है। ये जो मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व है, दोनों का लक्ष्य एक है। दोनों ही जो है वो भारत की प्रगति पर फोकस करता है और जो भारत के नागरिक हैं उनके विकास के लिए अधिकतम अवसर को दिलाता है। ये दोनों का लक्ष्य एक ही है। और इस दृष्टि से मूल अधिकार यदि साध्य है तो नीति निर्देशक तत्व जो है वो साधन है। लेकिन परस्पर घनिष्ठ रूप से संबंधित होते हुए भी इन दोनों में कुछ महत्वपूर्ण अंतर भी हैं। अब कौन-कौन सा अंतर है तो थोड़ा सा यहाँ पर मैं शॉर्ट में आपको बताऊंगी, फिर डिटेल में आपको मैं पिछले पेज में कराऊंगी। तो सबसे पहले मैंने एक तरफ दो भाग मैंने इसका किया है, एक तरफ मैंने मौलिक अधिकार लिखा है, एक तरफ मैंने नीति निषेध तत्व लिखा है। तो मौलिक अधिकार जो है इसमें मौलिक अधिकार की विशेषताएं मैंने लिखी हैं और नीति निषेध तत्व में नीति निषेध तत्व के, और दोनों में तुलना मैंने किया है यहाँ पर। तो मौलिक अधिकार है वो क्या है, तो ये राज्य की शक्ति को सीमित करता है। क्या करता है? तो जो राज्य है उसकी शक्ति को सीमित करता है। वहीं पर ये जो नीति निर्देशक तत्व है ये राज्य की शक्ति और कार्य में वृद्धि करता है। तो ये सीमित करने वाली है और ये वृद्धि करने वाली है। नेक्स्ट है मौलिक अधिकार वाद्य योग्य है, यानी कि न्यायालय में ये वाद्य योग्य है, जबकि नीति निर्देशक तत्व वाद्य योग्य नहीं है। कैसे, हम लोग आगे जानेंगे। नेक्स्ट है कि राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करता है ये मौलिक अधिकार, राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करता है। वहीं पर जो नीति निर्देशक तत्व है ये सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करता है। दोनों में अंतर है, यहाँ राजनीतिक लोकतंत्र और यहाँ सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र। नेक्स्ट है कि मौलिक अधिकार जनता को प्राप्त अधिकार, यानी कि ये जो अधिकार है वो जनता को मिला हुआ अधिकार है।
जबकि वहीं, जैसे मैं यहाँ जनता यहाँ जनता को मिला हुआ ये अधिकार है, वहीं पर ये राज्य को मिला हुआ दायित्व है। क्या? नीति निर्देशक तत्व। तो ये तत्व नागरिकों के प्रति राज्य के दायित्व हैं। राज्य का दायित्व है नीति निर्देशक तत्व, वहीं पर मौलिक अधिकार जनता को प्राप्त अधिकार है। मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से प्रभावित होता है, जबकि वहीं नीति निर्देशक तत्व जो है ये आयरलैंड के संविधान से प्रभावित होता है। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए दोस्तों तो मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है, मैं यहाँ लिख देती हूँ अपना व्हाट्सएप नंबर, आप इस पर संपर्क करें। पेड है सभी, double nine zero five nine one seven five one six, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर, इस पर संपर्क कीजिए। मुख्य परीक्षा के अगर नोट्स आपको चाहिए तो ये मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इसके अंतर को हम लोग जाने और भी अच्छे से डिटेल में। तो पहला जो अंतर है जो स्पष्ट आपको करना है कि मूल अधिकार न्याय योग्य है जस आ, लेकिन नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं है। कैसे? तो मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्व में सबसे प्रमुख अंतर जो है वो ये है कि मूल अधिकार न्याय योग्य है लेकिन नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं है। कैसे? यदि कोई कानून, ध्यान से पढ़िएगा, अगर आप लिख सकते हैं तो आप इसको लिखिएगा भी, यदि कोई कानून किसी मूल अधिकार का उल्लंघन करता है तो क्योंकि अनुच्छेद 32 ने सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को अधिकार दिया है कि वे मूल अधिकारों को कार्यान्वित करने के लिए उचित कार्रवाई करें। ये जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को अनुच्छेद 32 ने यह अधिकार दिया है कि अगर मूल अधि वो मूल अधिकार को क्रियान्वित करे और उचित कार्रवाई करे उसको क्रियान्वयन करने के लिए, अतः यह न्यायालय जो है, चाहे सर्वोच्च न्यायालय हो या उच्च न्यायालय हो, अतः यह न्यायालय मूल अधिकारों का उल्लंघन करने वाले कानून को अवैध ठहराया जा सकता है। तो वैसा कानून जो मूल अधिकार का उल्लंघन कर रहा हो उसको ये न्यायालय अवैध ठहरा सकता है, क्योंकि निदेशक सिद्धांतों से न तो हमें कोई न्याय योग्य अधिकार प्राप्त होते हैं और न ही संविधान ने उनके उल्लंघन पर कोई उपचार सुझाया है। लेकिन वही उसके विपरीत देखिए, जो नीति निर्देशक तत्व हैं, जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, उसमें न तो कोई न्याय योग्य अधिकार हम लोगों को प्राप्त होता है उससे, और न ही संविधान ने उल्लंघन, मतलब संविधान के उल्लंघन होने पर कोई उपचार सुझाया है। ऐसा कोई संविधान ने कोई उपचार नहीं बताया, जबकि वही मौलिक अधिकार के लिए उपचार है। इस प्रकार मूल अधिकार को कानूनी शक्ति प्राप्त है, लेकिन निदेशक तत्वों को कानूनी शक्ति प्राप्त नहीं है। ये बहुत बड़ा अंतर है मूल अधिकार और नीति निदेशक तत्वों में। इन्हें तो जनमत का बल और नैतिक शक्ति ही प्राप्त है, अब चलिए, अगला जो भाग है, जो अंतर है नीति निर्देशक तत्व और मूल अधिकार में, चलिए हम लोग उसको देखते हैं। देखिए, मूल अधिकार निषेधात्मक है, जबकि निदेशक तत्व सकारात्मक निर्देश है। कैसे? तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं। ये जो दूसरा बेसिक अंतर है मूल अधिकार और निर्देशक तत्व में तो दूसरा अंतर यह है कि मूल अधिकार राज्य के लिए कतिपय निषेधाज्ञाएँ हैं। ठीक है? दूसरा अंतर यह है कि मूल अधिकार राज्य के लिए कतिपय निषेधाज्ञाएँ हैं, जिनके द्वारा राज्य को कुछ काम न करने का आदेश दिया गया है। इसके विपरीत राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है, वो सरकार को कुछ सकारात्मक आदेश है, जिसे पूरा करना उसका कर्तव्य ठहराया गया है। तो एक क्या है? एक नीति निषेध तत्व क्या है? सकारात्मक आदेश है, निर्देश है, जबकि मूल अधिकार निषेधात्मक है। क्लियर? चलिए, मूल अधिकार नागरिकों के लिए है। मूल अधिकार किसके लिए है? तो जो नागरिक है उनके लिए है। नीति निदेशक तत्व जो है वो राज्य के लिए बना हुआ है। ये तत्व राज्य के कर्तव्य को निर्धारित करता है, जो नीति निर्देशक तत्व है। नेक्स्ट है कि मूल अधिकार के द्वारा राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना की गई है। और वही नीति, ये आपने उस वहाँ भी बेसिक अंतर में भी देखा है वन लाइनर्स में, कि जो मूल अधिकार के द्वारा राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना की गई, वहीं पर जो नीति निर्देशक तत्व है, इसका लक्ष्य जो है वो आर्थिक और सामाजिक न्याय पर जोर देना है। इस पे आधारित व्यवस्था की स्थापना करना है। क्लियर? सर्वोच्च न्यायालय ने मिनर्वा मिल्स और अन्य विवाद जो है, ये मई 1980 का है, मिनर्वा मिल्स और अन्य विवाद, इसमें निर्णय देते हुए कहा है और इस बात पर सर्वोच्च न्यायालय ने बल दिया है इसी केस में कि मूल अधिकार और निर्देशक तत्व संविधान की इन दो प्रमुख व्यवस्थाओं में, ये जो दोनों जो व्यवस्था है ये बहुत प्रमुख व्यवस्था है संविधान की, और इन दोनों प्रमुख व्यवस्था में कानूनी दृष्टि से अगर देखा जाए तो मूल अधिकारों को उच्च स्थिति, ऊँची स्थिति प्राप्त है। जैसे कि आप देखोगे कि अगर मौलिक अधिकार का अगर कोई कानून हनन कर रहा है तो फिर उसको अवैध ठहराया जा सकता है, तो उसको ऊँची स्थिति प्राप्त है और न्यायालय में वाद्य योग्य भी है, तो उसको मूल अधिकार को न्यायालय में कानूनी दृष्टि से ऊँचा स्थिति प्राप्त है। मूल बात यह है कि निदेशक तत्व को न्याय योग्य स्थिति प्रदान नहीं की गई है, अभी आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा है, तथा यह बात मूल अधिकारों को निदेशक तत्वों की तुलना में उच्च स्थिति प्रदान करती है। ठीक है, यही बात जो है, तो मूल अधिकार जो है वो राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करता है। वहीं अगर हम लोग निर्देशक निष्कर्ष हम लोग इसके बारे में जानें, क्योंकि आपको बहुत शॉर्ट आंसर लिखने हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट जो लाइन्स है उसी को मैंने यहाँ पर डाला है, बाकी को मैंने नहीं किया है।
देखिए, मूल अधिकार और नीति निषेध तत्व जो है वो दोनों ही संवैधानिक ढांचे के अभिन्न अंग हैं। ये दोनों ही समान रूप से महत्वपूर्ण हैं, इन्हें एक दूसरे के संदर्भ में देखा जाना चाहिए। जहां मौलिक अधिकार व्यक्तिगत कल्याण को प्रोत्साहन देते हैं, वही नीति निषेध तत्व जो है समुदाय के कल्याण को प्रोत्साहन करते हैं। तो ये रहा आज का आंसर, और कल हम लोग नेक्स्ट प्रश्न का आंसर करेंगे, और ये प्रश्न होगा भारत के राष्ट्रपति से, तो और राज्य व्यवस्था का ही है। प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रपति की शक्तियों का वर्णन कीजिए, जो उनकी शक्ति है उसका वर्णन कीजिए, और क्या राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के परामर्श को स्वीकार करने के लिए बाध्य है, ये प्रश्न है। तो कल हम लोग इसी प्रश्न का उत्तर करेंगे, राजव्यवस्था विषय से है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज इस क्लास में आपको कुछ जानकारी हुई होगी। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर थोड़ी चर्चा करते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।